Hello all. Now we learn chapter 7 articles. Articles A and N. What is articles? तो आर्टिकल किसे कहते हैं? तो जब भी हम कोई भी एक चीज की बात कर रहे हैं, एक व्यक्ति की बात कर रहे हैं, तो उसके आगे हमें आर्टिकल लगाना पड़ता है। जैसे कि अ मैन, तो एक ही आदमी की बात हुई तो उसके आगे क्या लगा? ए लगा। और ए एन कहाँ पे यूज होता है? तो कि वोवेल्स पे। वोवेल्स के आगे स्पेलिंग का स्टार्टिंग है, उसका फर्स्ट लेटर अगर वोवेल है तो क्या लगेगा? ए एन लगेगा। देखो यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ आर्टिकल्स ए और ए एन। ओके, तो ए कहाँ पे यूज होता है? कॉन्सोनेंट्स। कॉन्सोनेंट्स आपको पता है ना, हमने फर्स्ट चैप्टर में भी देखा था कॉन्सोनेंट्स आर कौन से है, तो कि B C D F G H J K L, वो सब है वो कॉन्सोनेंट्स है जेड तक के, राइट। और वोवेल्स कौन से है? ये कॉन्सोनेंट्स है। ओके, अब यहाँ पे मैं वोवेल्स, तो वोवेल्स कितने हैं? फाइव ही है, राइट। वोवेल्स फाइव ही है, ए ई आई ओ यू, ये सब कौन है? वोवेल्स है। अगर हमारा स्पेलिंग ए ई आई ओ या तो यू से स्टार्ट होता है तो हम उसका स्पेलिंग के आगे क्या यूज करेंगे? ए एन यूज करेंगे। और अगर बी सी डी एफ मतलब कॉन्सोनेंट ए आई ओ यू सिवाय के जो हमारे अल्फाबेट्स है उसका स्पेलिंग का first letter, only first letter ही देखना है। ओके, फर्स्ट लेटर अगर कॉन्सोनेंट है तो हम क्या यूज करेंगे? Capital A. Okay, understand everyone? Okay, तो अब बुक में देखते हैं A E I O U and U are called vowels, मतलब ये सबको हम क्या कहते हैं? वोवेल्स कहते हैं। We write A N before words that begin with A E I O U sounds. We write A N मतलब हमें, हम ए एन कहाँ पे किसके आगे लिखते हैं? Before words begin start with begin with A E I O U, मतलब कोई भी स्पेलिंग का फर्स्ट लेटर है वो ए ई आई ओ यू से स्टार्ट होता है, तो उसके आगे हम क्या लगाएंगे? A N, an, right? An aeroplane, an ant, an elephant, an ice cream. अगर एक ही है तो हो, अगर ए, एक से ज्यादा एलिफेंट्स है तो ए या ए एन कुछ भी नहीं लगेगा, ओके, क्योंकि एक से ज्यादा है, लेकिन एक ही एलिफेंट की बात हुई है तो हम क्या कहेंगे? A N, an elephant, an aeroplane, right. फिर मैंगो, तो मैंगो तो एक ही मैंगो है तो अ मैंगो, ए यूज होगा, ओके। क्यों? क्योंकि मैंगो का स्पेलिंग में फर्स्ट लेटर एम है, वो क्या है? कॉन्सोनेंट है, okay. We write a before consonant sounds, तो हमें ए कहाँ पे लिखना है? अगर बिफोर कॉन्सोनेंट साउंड वो उसका फर्स्ट लेटर है वो कॉन्सोनेंट है तो हम क्या लगाएंगे? ए लगाएंगे। A and A R, A N are called articles. ये ए और ए एन है उसी को हम क्या कहेंगे? आर्टिकल्स कहेंगे। देखो आपको एग्जाम्पल से बहुत जल्दी पता चल जाएगा। लुक एट द पिक्चर्स। देखो U U M B R E double L A, umbrella, तो इसका फर्स्ट लेटर है ये वोवेल में है, आपको बिल्कुल ध्यान से देखना है, ओके। फिर बाद में ही आर्टिकल लगाना है, एक ही अम्ब्रेला है तो अम्ब्रेला का स्पेलिंग you से स्टार्ट होता है तो हमें बोलना है A E I O U, yes. तो यू से स्टार्ट, यू है वो वोवेल है तो हमें उसके आगे क्या लगा देना है? ए एन लगा देना है, मतलब एन अम्ब्रेला, एक ही है, हाँ, ओके। फिर है man, M A N man, तो मैन का स्पेलिंग किससे स्टार्ट होता है? एम से, तो एम है वो वोवेल्स में आता है, हमें बोलना है मन में ए ई आई ओ यू, नहीं एम, एम है वो वोवेल्स में नहीं आता है, वो किस में आता है? कॉन्सोनेंट में आता है, तो उसके आगे क्या लगेगा? अ, ए मैन, एक ही मैन हो तो, ओके। फिर है हैन, तो हैन का फर्स्ट लेटर है वो एच है, तो एच है वो वोवेल्स में नहीं आता है तो इसीलिए हम यहाँ पे रखेंगे अ हैन। फिर बुक, तो बी है वो कॉन्सोनेंट लेटर है बुक, तो इसके आगे क्या लगेगा? ए लगेगा, ओके। फिर है एग, एग का फर्स्ट लेटर है वो क्या है? वो वोवेल्स है, वो आप बोल के देखो ए ई, यस वोवेल्स में आया वो ए ई आई ओ यू, तो ई आया, तो इसके आगे क्या लगेगा? ए एन लगेगा। यहाँ पे अगर एग्स है तो कुछ नहीं लगेगा, ओके। एक से ज्यादा एग्स है मतलब हमें एस और ई एस आपको पता ही है, वन मोर देन वन, मोर देन वन होता है तो एस ही लगता है, ओके, पीछे एस लगेगा, बाकी आगे कुछ नहीं लगेगा। और अगर एक है तो ओनली वन एंड ओनली है तो इसके आगे आर्टिकल्स लगेगा। क्या लगेगा? ए या तो ए एन। तो उसको हम कैसे पता करेंगे? तो ये फर्स्ट लेटर देख के हम पता करेंगे कि हमें ए लगाना है कि ए एन लगाना है, ओके। तो ये फर्स्ट लेटर वोवेल का है तो हम क्या लिखेंगे? An egg, A N, right. फिर है आई, तो आई का फर्स्ट लेटर ई से स्टार्ट, आईज नहीं है, देखो वन आई की बात हुई, हमारी दो आंखें हैं ना तो हम आईज लिखते हैं, राइट, एस लगाते हैं यहाँ पे, लेकिन आई, ई वाई ई, वन ही आई है तो इसके लग, आगे क्या लगेगा? ए एन। फिर है पेंसिल, तो पी है वो कॉन्सोनेंट में आता है तो इसीलिए अ पेंसिल। फिर एप्पल, तो ए है वो वोवेल में आता है तो एन एप्पल। फिर है आइसक्रीम, तो आई है वो सिर्फ फर्स्ट लेटर ही देखना है, बाकी आपको स्पेलिंग में ऐसे नहीं देखना है कि भाई ये स्पेलिंग में देखो हेन के स्पेलिंग में ई आता है तो हमें ई ए एन लगाना है, नहीं, ऐसे नहीं करना है, ओनली फर्स्ट लेटर ही आपको देखना है, ओके। तो एन आइसक्रीम लगेगा। We do not use a और a an when we talk about more than one naming words. देखो मैंने जो बोला ना यही पे वो यही कह रहे कि हम ए और ए एन यूज नहीं कर सकते जब हम वन मोर देन वन के बारे में बात कर रहे हो, मतलब एक से ज्यादा आइसक्रीम्स है या तो एक से ज्यादा एप्पल्स है, तो हमें ए या ए एन यूज नहीं करना है, ओके। सिर्फ एप्पल के स्पेलिंग के पीछे एस लगा देना है, ओके। एप्पल्स लिखना है कब? जब वन मोर देन वन हो तब, ओके। अब देखो यहाँ पे एक्सरसाइज है आउल, तो ओ है वो क्या है? वोवेल है, तो यहाँ पे क्या लगेगा? A N, okay, an owl. फिर है नेस्ट, नेस्ट का फर्स्ट लेटर एन है तो वो कॉन्सोनेंट है तो अ नेस्ट। फिर एलिफेंट, तो एलिफेंट का फर्स्ट लेटर है वो वोवेल है तो यहाँ पे आएगा ए एन। फिर है टेबल, तो टेबल में फर्स्ट लेटर टी है तो टी का टी है वो कॉन्सोनेंट में आता है तो हम यहाँ पे लिखेंगे ए। फ्लावर का एफ है वो भी ए ई आई ओ यू मतलब वोवेल्स में नहीं आता है तो इसको आगे हम क्या लगाएंगे? ए। और जिब्रा जेड से स्टार्ट होता है तो इसके आगे भी ए ही लगेगा, ओके। यहाँ पे ब्लैंक्स दी गई है तो ये ब्लैंक्स भी हम थोड़ी सी फिल कर लेते हैं।
ए रेबिट, यहाँ पे सेंटेंस की स्टार्टिंग है तो ए है वो मैं कैपिटल लिखूंगी और यहाँ पे ए आएगा। A rabbit is a small animal. अब ईगल, तो ई है, देखो रेबिट है, आर था तो हमें ए लिखा, ओके। अब ईगल ई है तो वो वोवेल में आता है ई, तो ए एन लगेगा। तो ईगल के आगे ए एन लगेगा। और यहाँ पे बर्ड की बात की गई तो an eagle is a bird, bird के आगे ए ही लगेगा, ओके, क्योंकि बर्ड का वर्ड बी है वो कॉन्सोनेंट है। राहुल गेव मी रेनकोट, तो आर, आर है वो कॉन्सोनेंट है तो ए लगेगा। What a pretty flower, P है वो कॉन्सोनेंट है तो अ आएगा। आई शो एलिगेटर, तो ए है वो ए एन आएगा, an alligator, okay. And I have a hat, H I H है तो ए आएगा, एंड एन अम्ब्रेला, ओके, क्योंकि यू है। तो now we complete our chapter 7 articles, okay. तो ये भी आपको लिख लेना है बुक में और समझने, आपको समझ में आ गया होगा, ओके। चलो बाय बाय।